कांग्रेस के शासनकाल में Rajasthan में बनाए गए सत्रह जिलों और तीन संभागों का क्या होगा? सवाल बड़ा अलग तरीके का है जिसको लेके लोग आशंका में हैं कि इन जिलों को याद करें, इनके नाम याद करें या नहीं, खास करके प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले बच्चे जिले रहेंगे या जाएँगे, जाएँगे तो किस दिशा में जाएँगे, बड़ा सवाल है। हाल ही में भजनलाल सरकार की ओर से जो हाई लेवल एक्सपर्ट कमेटी बनाई गई है पूर्व आईएएस ललित के पंवार की अध्यक्षता में, उसने रेवेन्यू डिपार्टमेंट के प्रमुख सचिव Dinesh Kumar को अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। अब सबसे बड़ी बात यह है कि गहलोत राज में जो जिले बनाए गए थे उनका रिव्यू किया गया है कि जिले की जरूरत क्या है। जैसे दूदू जैसे इलाके को जिला बना दिया गया, और क्या ये जिले जिसमें बहरोड का नाम भी है, जिसमें नागौर जिले में कुचामन डीडवाना का नाम है, उसके अलावा बहुत सारे ऐसे जिले हैं, जालोर में सांचौर जिला, या कई सारे मूलतः जो आंदोलन था या जो बेसिक डिमांड थी कि किस तरीके से Rajasthan में नए जिले बनाए जाएं, तो उसमें नाम आगे जो था बालोतरा का था, क्योंकि पचपदरा के जो विधायक थे मदन प्रजापत, वो नंगे पांव चल रहे थे और उन्होंने इसको एक एज ए अभियान देखा था। और इसके अलावा ब्यावर की डिमांड थी उनकी, पाली जिले में बाली की मांग थी कि भी ये इलाके दूर पड़ते हैं जिला मुख्यालय से, बाली को आदिवासी इलाका और ये मानते हुए तमाम चीजें। लेकिन जिस तरीके से अशोक गहलोत ने एक के बाद एक आधे से अधिक जिले बढ़ा दिए, Rajasthan में तैंतीस जिले थे, संख्या पचास कर दी, उन्नीस जिले नए बनाए गए, दो को Jaipur के दो हिस्से किए गए, जोधपुर के भी ग्रामीण और शहरी, बाकी जोधपुर से फलोदी को भी अलग किया गया है। तो यह सारी चीजें हैं कि सबसे बड़ी चीज ये है कि जो जिले बने हैं इसमें नए जिले की जरूरत है या नहीं है, तो कितनी है, और वह मापदंडों पे खरा उतर रहा है या नहीं, जो मापदंड तय किए गए। क्योंकि ये जिले बनाए जाने की घोषणा करने से पहले जो इस कमेटी के चीफ हुआ करते थे, जो रिटायर्ड आईएएस हैं थे, उन्होंने कहा कि मैं बाहर के दौरे पे हूं, अभी तक रिपोर्ट दी नहीं है। रिपोर्ट उस कमेटी, वो जो कमेटी थी उसका एक्सटेंशन किया गया था, लेकिन उसके बावजूद नए जिलों की घोषणा कर दी गई। राम लुभाया कमेटी जिसका नाम था, तो राम लुभाया ने कहा भी कि अभी तक रिपोर्ट दी नहीं है, लेकिन ये घोषणा कर दी। तो ये सारी चीजें जो है, अब सरकार क्या करेगी, क्योंकि अगले महीने से पूरे देश में जनगणना शुरू होने वाली है। जनगणना दो हज़ार ग्यारह में अंतिम बार हुई थी, बाकी ये 1931 से या उससे पहले भी लगातार 10 साल बाद जनगणना होती रही है। 11, 21, 31, 41, 31 में जातीय जनगणना हुई थी जिसका आजकल जिक्र कर चल रहा है, तो मुझे 31 याद रहा, लेकिन उससे पहले भी जनगणना होती रही है रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया की ओर से। और उसी आधार पे भारत की जो पॉलिसीज हैं देश भर में, चाहे वो राज्य सरकारों की हो चाहे केंद्र सरकारों की, बनती रही है। तो जनगणना इस बार कोविड के कारण 21 में हो नहीं पाई और अब चूंकि 15 साल पहले जनगणना हुई थी, 26 तक इसकी रिपोर्ट या 25 तक आएगी, बड़ी चीज है, क्योंकि अब ये माना जा रहा है कि जनगणना के आधार पे न केवल पॉलिसीज को बेहतर तरीके से डिसीजन लिया जा सकेगा, अपितु पॉलिटिकल एरिया डिसाइडिंग कि जिस तरीके से संसद में बैठ के बैठक संख्या बढ़ी है, लेकिन सीटें यानी कि एमपीज की संख्या बढ़ेगी या नहीं, Rajasthan की विधानसभा में, अन्य देश की अन्य विधानसभाओं में भी नए विधायक आएंगे या नहीं, संख्या बढ़ाई जाएगी या नहीं, क्योंकि लंबे अरसे तक यह संख्या विधायकों की नहीं बढ़ी है। तो डिमांड यह है कि परिसीमन किया जाए, डीलिमिटेशन किया जाए। डीलिमिटेशन का आधार क्या हो, उसके लिए जनगणना की जानी है। तो अब जनगणना का नोटिफिकेशन हो चुका है, ऐसे में कोई भी रेवेन्यू एरिया का आप बदलाव नहीं कर सकते, लिहाजा जो है नए जिलों वाला उसको बदलाव के लिए क्या रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया को लिखने के लिए भजनलाल सरकार क्या सोच रही है, क्योंकि जो ललित के पंवार जो कि आरपीएससी के चेयरमैन रहे हैं, जो पर्यटन में कैबिनेट केंद्रीय जो है उसमें सचिव, केंद्रीय पर्यटन विभाग जो उसमें सचिव के बड़े अधिकारी रहे हैं, Rajasthan में भी उनकी प्रशासनिक दक्षता का एक अलग माना मानक माना जाता है, उनको एक प्रभावी और एक अच्छे आईएएस के रूप में माना जाता है। लेकिन अब इस रिपोर्ट में दिया क्या गया है, इनका कहना है बंद लिफाफा है। हालांकि प्रशासनिक जरूरत और दूरी के हिसाब से कई जिलों को उपयुक्त नहीं माना है। सबसे बड़ा सवाल, जैसे कि पाली और जोधपुर दो संभागों के बीच सबसे कम दूरी अगर देखी जाए तो यहाँ है संभाग मुख्यालयों के बीच में। इसके अलावा सांचौर का संभाग पाली ही रखा गया है, जिसकी दूरी 300 किलोमीटर के आसपास अंतिम व्यक्ति से या उससे ज्यादा पड़ रही है। तो ये सारी चीजें हैं कि आनन फानन में जो है वो कर दिया गया। तो अब क्या कमेटी ने जो रिपोर्ट दी है उसमें जिले खत्म करने की सिफारिश है? लेकिन यह माना जा रहा है या यह जो बात सामने आई है उसमें कमेटी का यह कहना है कि जिले खत्म करने की सिफारिश नहीं दी गई है।
उसके अंदर कई मानदंड तय किए गए हैं, उसमें खरा नहीं उतरने का जिक्र करते हुए तथ्यात्मक ब्यौरा दिया गया है कि भाई तथ्य यह है, यहाँ ये कमी है, ये जरूरत है। तो नए जिले हैं, वहां पे क्या सुविधाएं और उसके लिए क्या बजटिंग होनी चाहिए, या अगर वो फिजिबल नहीं है जिला या उसमें केवल उपयुक्त है या नहीं, यह बताया जा रहा है कि नहीं दिया गया है। लेकिन यह दिया गया है कि मानदंड क्या है, एक जिला होने के मानदंड पे वो जिला मुख्यालय खरा है या नहीं, क्योंकि लोग अभी से तैयारियों में जुटे हैं विरोध प्रदर्शन और तमाम चीजों पे। तो भजनलाल सरकार भी यह चाह रही है कि किसी तरह का पंगा नहीं हो। क्यों Rajasthan की तीन प्रतिशत विधानसभा सीटें यानी कि छह विधानसभा सीटों पर उपचुनाव हैं, उसके बाद पंचायत राज के चुनाव हैं और उसके बाद नगर निकायों के चुनाव हैं। तो क्या ये जिले बदलने की बात है? तो पंचायत राज में जिला प्रमुख भी बढ़ेंगे, पंचायत समितियों का डिलिमिटेशन होगा या नहीं, ग्राम पंचायतों का होगा या नहीं, बड़ी चीजें हैं। तो ये सारी चीज देखा जा रहा है, खास करके पंचायत राज विभाग पे इसका बड़ा असर पड़ेगा इस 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 रिपोर्ट का। और उसके लिए जो लिखा गया है, तो अगर यह बदलाव यथावत रहेगा तो क्या अगले पांच साल तक, अगर चुनाव जो जनवरी में प्रस्तावित है या उसके आसपास अगले साल, उससे पहले जिले खत्म किए जाएंगे, नहीं किए जाएंगे, बड़ी सारी चीजें हैं। तो ललित के पंवार जो इस कमेटी के चीफ है, उनका कहना है कि चार बिंदुओं पर रिपोर्ट दी गई है कि प्रशासनिक स्थिति क्या है, प्रशासनिक क्षेत्राधिकार क्या हो, जिले का सुचारू संचालन हो रहा है नहीं, और एडमिनिस्ट्रेटिव नीड्स क्या हैं, प्रशासनिक आवश्यकता, और फाइनेंशियल फिजिबिलिटी, वित्तीय संसाधनों कितने उपलब्ध हैं, इनके आधार पर रिपोर्ट दी गई है। क्योंकि यह जो उप मुख्यमंत्री जो हैं प्रेमचंद बैरवा, उनके नेतृत्व में जो कमेटी बनी जिसमें पैंतालीस विधायक और पांच सांसदों समेत कई नेताओं ने भी सुझाव किए हैं, क्योंकि इस कमेटी ने सभी जिलों का दौरा किया है, रिपोर्ट की है, लोगों से मुलाकात की है। कमेटी कहना है पैंतालीस एम एल एज, पांच सांसदों, बारह जिला प्रमुख और पच्चीस प्रधानों से लेकर कई स्थानीय जनप्रतिनिधियों और जनता से मुलाकात करके सुझाव लिए गए हैं। बीजेपी विधायकों को आपत्ति है, नए इलाके जोड़ने और हटाने पे भी उन्होंने सुझाव दिया है, ऐसा कमेटी का कहना है। क्योंकि अभी तक ये जो स, स, सब कमेटी बनी थी उसमें डिप्टी सीएम प्रेमचंद बैरवा हैं, उसके अलावा चार अन्य मंत्री भी, रेवेन्यू मिनिस्टर हैं, इंडस्ट्रियल मिनिस्टर हैं राज्यवर्धन राठौड़। तो ये सारी चीज ये है कि अब फैसला जो करेगी यही सब कमेटी करेगी और इसकी अगले सप्ताह बैठक बताई जा रही है। तो अब इस रिपोर्ट पर चर्चा होगी। तो ललित के पंवार की कमेटी जो बनी उसने अपनी रिपोर्ट दे दी है। सवाल ये है कि जिले बने रहेंगे या खत्म किए जाएंगे। फैसला अगर ये कमेटी करती है तो जिले की बाउंड्री एक बार फिर से बदलने, नए जिले बनाने और ख़त्म करने पे फिलहाल, चूंकि मैं आपको अर्ज कर चुका पहले कि जनगणना रजिस्ट्रार जनरल ने लोग रोक लगा रखी है, रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया ने, और नए प्रशासनिक यूनिट बनाने में ऐसे में न तो बन सकते हैं, न नए बन सकते हैं, न पुराने खत्म हो सकता है, क्योंकि एक जुलाई से सभी देश के सभी जिले, तहसील, गांवों की बाउंड्री फ्रीज हैं कि आप सीमांकन में किसी तरह का बदलाव नहीं कर सकते। अब ये cabinet subcommittee अगर जिले खत्म करने की सिफारिश करती है या बाउंड्री में बदलाव की रिपोर्ट देती है तो वो तत्काल लागू नहीं होगी जब तक कि रजिस्ट्रार जनरल छूट नहीं देंगे। ऐसे में जिलों की सीमा में तो फिलहाल कोई बदलाव नहीं हो सकता। जनगणना कब तक चलेगी? जनगणना चलेगी तब तक पंचायत राज चुनाव का क्या होगा, इन चीज़ों पे हम नज़र बनाए रखेंगे। आप भी नज़र बनाए रखिए, thinq 360 पे सब्सक्राइब कीजिए और बताइए कि आपकी नज़र में कौन सा जिला जो है वो नहीं हटना चाहिए और किस जिले को हटाया जाना चाहिए। कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।